बच्चों को मेरा नमस्कार, mk education channel में आपका स्वागत है। आइए बच्चों, लर्निंग आउटकम पर आधारित लर्निंग एप सामग्री के अंतर्गत कक्षा पाँचवीं की गणित विषय की महत्वपूर्ण पर्यावरण महत्वपूर्ण वर्कशीटों को हल करेंगे। गणित विषय की वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वर्कशीट नंबर तेरह दी गई है, मुद्रा पर आधारित शाब्दिक प्रश्नों के उत्तरों को हम जानेंगे। देखें और समझें। रवि ने किराना की दुकान से सामान लिया तथा उसने दुकानदार को सौ रुपये के दो नोट, सौ रुपये के कितने नोट दिया? दो नोट। पचास रुपये का एक नोट तथा बीस रुपये के तीन नोट दिए। अब हम देख रहे हैं, बताइए उसने कितने रुपए का सामान लिया। तो हम देख रहे हैं कि सौ के दो नोट अर्थात दो सौ हो जाएंगे, पचास का एक नोट अर्थात पचास रुपये और बीस के तीन नोट अर्थात साठ रुपये हो जाएंगे। इस तरह हम देख रहे हैं रवि ने दुकानदार को तीन सौ दस का सामान लिया और उसने तीन सौ दस रुपये भी दिए। अगला है, एक नोट और दो सिक्कों की सहायता से राशि बनाई जा सकती है। जैसे यहाँ पे लिखा है राशि जो बनी है बनानी है, किसी एक नोट को यहाँ पे लेना है और यहाँ पे आप दो सिक्के ले सकते हैं। तो बाईस रुपये के लिए बीस का एक नोट और एक एक रुपये के दो सिक्के, तेरह रुपये के लिए दस का एक नोट, दो रुपये का एक सिक्का, एक रुपये का एक सिक्का, आठ रुपये के लिए पाँच रुपये का एक नोट, दो रुपये का एक सिक्का, एक रुपये का एक सिक्का। इसी प्रकार नौ रुपये के लिए पाँच का एक नोट, दो रुपये का एक सिक्का और दो रुपये का एक सिक्का। तीस रुपये के लिए बीस रुपये का एक नोट, पाँच पाँच रुपये वाले दो सिक्के हम यहाँ पे ले लेंगे। चौबीस रुपये के लिए बीस रुपये का एक नोट और दो दो रुपये वाले दो सिक्के ले लेंगे। इस तरह हम यहाँ पे राशि बना लेंगे और जो नोट है उसके उसकी भी हम यहाँ क्वांटिटी को दर्शा देंगे। इससे हमारी मुद्रा की समझ विकसित होगी। और सिक्कों का वितरण, पहला सिक्का हमने कौन सा लिया, दूसरा कौन सा लिया, इस टेबल के आधार से हम नोट और दो सिक्कों की सहायता से राशि बना सकते हैं। आशा है वीडियो आपको अवश्य पसंद आया होगा। पहली बार आपने इस वीडियो को देखा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली ऐसी ही महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेगा। धन्यवाद।